सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की भूगोल की पाठ्य पुस्तक Sansadhan एवं विकास। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ तीन, Khanij और Shakti Sansadhan, पृष्ठ 22 से पृष्ठ सैंतीस तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ Khanij और Shakti Sansadhan, पृष्ठ संख्या 22। किरी सुकांत से मिलने धनबाद के निकट उसके पैतृक स्थान पर जा रही थी। किरी विशाल काले क्षेत्र को देखकर आश्चर्यचकित थी। सुकांत, यह स्थान इतना काला और धूल भरा क्यों है? उसने पूछा। यह कोयला खदान के निकट होने के कारण है। क्या आप वहाँ ट्रकों को देख रही हो? ये सभी Khanij कोयले को ले जा रहे हैं। सुकांत ने उत्तर दिया। Khanij क्या है? किरी पूछती है। सुकांत कहता है, क्या आपने कभी नानबाई को बिस्कुट बनाते हुए देखा है? उसमें आटा, दूध, चीनी और कभी-कभी अंडे को भी मिलाया जाता है। जब आप पके हुए बिस्कुट खाते हैं तो क्या आप इनके अवयवों को पृथक रूप से देख सकते हैं? जिस प्रकार बिस्कुट में मिली हुई कई वस्तुओं को आप नहीं देख सकती हैं, उसी प्रकार इस Prithvi पर चट्टानों में कई पदार्थ मिले होते हैं, जो Khanij कहलाते हैं। ये Khanij Prithvi की चट्टान परपटी पर सभी जगह फैले हुए हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव एक दिया गया है, जिसमें कोयले की खदान में ट्रक का भारण दिखाया गया है। प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला पदार्थ जिसका निश्चित रासायनिक संघटन हो, वह एक Khanij है। Khanij सभी स्थानों पर समान रूप से वितरित नहीं है। वे किसी विशेष क्षेत्र में या शैल समूहों में संकेंद्रित हैं। कुछ Khanij ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जो आसानी से अभिगम्य नहीं हैं, जैसे आर्कटिक महासागर संस्तर और अंटार्कटिका। Khanij विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में अलग-अलग दशाओं में निर्मित होते हैं। वे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं। वे अपने भौतिक गुणों जैसे रंग, घनत्व, कठोरता और रासायनिक गुणों यथा विलेयता के आधार पर पहचाने जा सकते हैं। क्या आप जानते हैं आपके भोजन में नमक और आपकी पेंसिल में ग्रेफाइट भी Khanij हैं? पृष्ठ संख्या तेईस। खनिजों के प्रकार।
Prithvi पर तीन हज़ार से अधिक विभिन्न Khanij हैं। संरचना के आधार पर खनिजों को मुख्यतः धात्विक और अधात्विक खनिजों में वर्गीकृत किया गया है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव दो दिया गया है, जिसमें खनिजों का वर्गीकरण दिखाया गया है। जैसे खनिजों को हम दो भागों में बांट सकते हैं, धात्विक तथा अधात्विक। धात्विक को भी फिर हम दो भागों में बांट सकते हैं, लौह और अलौह। धात्विक खनिजों में धातु कच्चे रूप में होती है। धातुएँ कठोर पदार्थ हैं जो ऊष्मा और विद्युत को सुचालित करती हैं और जिनमें द्युति या चमक की विशेषता होती है। लौह Ayask, बॉक्साइट, मैंगनीज Ayask इसके कुछ उदाहरण हैं। धात्विक Khanij लौह अथवा अलौह हो सकते हैं। लौह खनिजों जैसे लौह Ayask, मैंगनीज और क्रोमाइट में लोहा होता है। अलौह Khanij में लोहा नहीं होता है, किंतु कुछ अन्य धातु यथा सोना, चांदी, तांबा या सीसा हो सकती हैं। अधात्विक खनिजों में धातुएँ नहीं होती हैं। Choona पत्थर, Abhrak और जिप्सम इन खनिजों के उदाहरण हैं। Khanij ईंधन जैसे कोयला और Petrolium भी अधात्विक Khanij हैं। खनिजों को Khanan, प्रवेधन या आखनन द्वारा निष्कर्षित किया जा सकता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव तीन दिया गया है, जिसमें खनिजों का निष्कर्षण दिखाया गया है। खनिजों का निष्कर्षण तीन प्रकार से किया जा सकता है: Khanan, प्रवेधन, आखनन। Khanan भी फिर दो प्रकार से किया जा सकता है, विवृत Khanan और कूपकी Khanan. क्या आप जानते हैं, शैल Khanij अवयवों के अनिश्चित संघटन वाले एक या एक से अधिक खनिजों का एक समूहन है। शैल जिनसे खनिजों का Khanan किया जाता है, Ayask कहे जाते हैं। यद्यपि 2800 से अधिक खनिजों की पहचान की गई है, जिनमें केवल लगभग 100 Ayask Khanij समझे जाते हैं। Prithvi की सतह के अंदर दबी शैलों से खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया Khanan कहलाती है। Khanij जो कम गहराई में स्थित हैं, वे पृष्ठीय स्तर को हटाकर निकाले जाते हैं। इसे विवृत Khanan कहते हैं। गहन वेधन, जिसे कूपक कहते हैं, अधिक गहराई में स्थित Khanij निक्षेपों तक पहुँचने के लिए बनाए जाते हैं। इसे कूपकी Khanan कहते हैं। Petrolium और प्राकृतिक Gas धरातल के बहुत नीचे पाए जाते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव चार दिया गया है, जिसमें अपतट तेल का प्रवेधन दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या 24।
उन्हें बाहर निकालने के लिए गहन कूपों की खुदाई की जाती है। इसे प्रवेधन कहते हैं, जैसा कि चित्र तीन दशमलव चार में दर्शाया गया है। सतह के निकट स्थित खनिजों को जिस प्रक्रिया द्वारा आसानी से खोदकर निकाला जाता है, उसे आखनन कहते हैं। क्या आप जानते हैं? आप शैल को देखकर बता सकते हैं यदि इसमें तांबा है, क्योंकि तब शैल का रंग नीला प्रतीत होगा। खनिजों का वितरण। Khanij विभिन्न प्रकार की शैलों में पाए जाते हैं। कुछ आग्नेय शैलों में पाए जाते हैं, कुछ कायांतरित शैलों में, जबकि अन्य अवसादी शैलों में पाए जाते हैं। धात्विक Khanij आग्नेय और कायांतरित शैल समूहों, जिनसे विशाल पठारों का निर्माण होता है, में पाए जाते हैं। उत्तरी स्वीडन में लौह Ayask, ओंटेरियो कनाडा में तांबा और निकल के निक्षेप, दक्षिण अफ्रीका में लोहा, निकल, क्रोमाइट और प्लैटिनम, आग्नेय और कायांतरित शैलों में पाए जाने वाले खनिजों के उदाहरण हैं। मैदानों और नवीन वलित पर्वतों के अवसादी शैल समूहों में अधात्विक Khanij जैसे Choona पत्थर पाए जाते हैं। फ्रांस के कॉकेशस प्रदेश के Choona पत्थर निक्षेप, जॉर्जिया और यूक्रेन के मैंगनीज निक्षेप और अल्जीरिया के फॉस्फेट संस्तर इसके कुछ उदाहरण हैं। Khanij ईंधन जैसे कोयला और Petrolium भी अवसादी स्तर में पाए जाते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव पाँच दिया गया है, जिसमें विश्व के मानचित्र में लोहे, तांबे और बॉक्साइट का वितरण दर्शाया गया है। इस चित्र में हम देख सकते हैं कि भारत में लोहा, तांबा और बॉक्साइट तीनों ही पाए जाते हैं। पृष्ठ संख्या 25। एशिया, चीन और भारत के पास विशाल लौह Ayask निक्षेप हैं। यह महाद्वीप विश्व का आधे से अधिक टिन उत्पादन करता है। चीन, मलेशिया और इंडोनेशिया विश्व के अग्रणी टिन उत्पादकों में हैं। चीन सीसा, एंटीमनी और टंगस्टन के उत्पादन में भी अग्रणी है। एशिया में मैंगनीज, बॉक्साइट, निकल, जस्ता और तांबा के भी निक्षेप हैं। यूरोप। यूरोप विश्व में लौह Ayask का अग्रणी उत्पादक है। रूस, यूक्रेन, स्वीडन और फ्रांस लौह Ayask के विशाल निक्षेप वाले देश हैं। तांबा, सीसा, जस्ता, मैंगनीज और निकेल खनिजों के निक्षेप पूर्वी यूरोप और यूरोपीय रूस में पाए जाते हैं। क्या आप जानते हैं, स्विट्जरलैंड में कोई ज्ञात Khanij निक्षेप नहीं है। आओ कुछ करके सीखें।
विश्व के रूपरेखा मानचित्र में कैनेडियन शील्ड, अपलेशियन पर्वत, ग्रेट लेक और पश्चिमी कार्डिलेरा पर्वत श्रृंखला को मानचित्रावली की सहायता से चिन्हित कीजिए। उत्तर अमेरिका। उत्तर अमेरिका में Khanij निक्षेप तीन क्षेत्रों में अवस्थित हैं। ग्रेट लेक के उत्तर में कनेडियन शील्ड प्रदेश, अपलेशियन प्रदेश और पश्चिम की पर्वत श्रृंखलाएँ। लौह Ayask, निकेल, सोना, यूरेनियम और तांबा का Khanan कनेडियन शील्ड प्रदेश में और कोयले का अपलेशियन प्रदेश में होता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव छह दिया गया है, जिसमें विश्व के मानचित्र पर Khanij तेल और कोयले का वितरण दिखाया गया है। हम मानचित्र में देख सकते हैं कि भारत में भी कोयला और Khanij तेल पाया जाता है। पृष्ठ संख्या 26। पश्चिमी कार्डिलेरा में तांबा, सीसा, जस्ता, सोना और चांदी के विशाल निक्षेप हैं। दक्षिण अमेरिका। ब्राजील विश्व में उच्च कोटि के लौह Ayask का सबसे बड़ा उत्पादक है। चिली और पेरू तांबे के अग्रणी उत्पादक हैं। ब्राजील और बोलीविया विश्व में टिन के सबसे बड़े उत्पादकों में से हैं। दक्षिण अमेरिका के पास सोना, चांदी, जस्ता, क्रोमियम, मैंगनीज, बॉक्साइट, Abhrak, प्लैटिनम, एस्बेस्टोस और हीरे के विशाल निक्षेप भी हैं। Khanij तेल वेनेजुएला, अर्जेंटीना, चिली, पेरू और कोलंबिया में पाया जाता है। क्या आप जानते हैं हरा हीरा एक दुर्लभतम हीरा है? विश्व की प्राचीनतम शैलें पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में हैं। वे 430 करोड़ वर्ष पूर्व बने, Prithvi के निर्माण के मात्र 30 करोड़ वर्ष पश्चात। अफ्रीका। अफ्रीका Khanij संसाधनों में धनी है। यह हीरा, सोना और प्लैटिनम का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है। दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जायरे विश्व के सोने का एक बड़ा भाग उत्पादित करते हैं। तांबा, लौह Ayask, क्रोमियम, यूरेनियम, कोबाल्ट और बॉक्साइट दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले अन्य Khanij हैं। तेल नाइजीरिया, लीबिया और अंगोला में पाया जाता है। ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। यह सोना, हीरा, लौह Ayask, टिन और निकेल का अग्रणी उत्पादक है।
यह तांबा, सीसा, जस्ता और मैंगनीज में भी संपन्न है। पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के कालगुर्ली और कूलगार्डी क्षेत्रों में सोने के सबसे बड़े निक्षेप हैं। अंटार्कटिका विभिन्न Khanij निक्षेपों पूर्वानुमान से कुछ संभवतः विशाल के लिए अंटार्कटिका का भूविज्ञान पर्याप्त रूप से सुप्रसिद्ध है। ट्रांस अंटार्कटिक पर्वत में कोयले और पूर्वी अंटार्कटिका के प्रिंस चार्ल्स पर्वत के निकट लोहे के महत्वपूर्ण मात्रा में निक्षेपों का पूर्वानुमान किया गया है। लौह Ayask, सोना, चांदी और तेल भी वाणिज्यिक मात्रा में उपलब्ध हैं। आओ कुछ करके सीखें। किन्हीं पाँच खनिजों के उपयोग की सूची बनाइए। खनिजों के उपयोग। खनिजों का उपयोग कई उद्योगों में होता है। रत्नों के लिए प्रयोग किए जाने वाले Khanij प्रायः कठोर होते हैं। इन्हें आभूषण बनाने के लिए विभिन्न शैलियों में जड़ा जाता है। तांबा एक अन्य धातु है जिसका उपयोग सिक्के से लेकर पाइप तक प्रत्येक वस्तु में किया जाता है। कंप्यूटर उद्योग में प्रयुक्त होने वाला सिलिकॉन क्वार्ट्ज से प्राप्त किया जाता है। एल्यूमीनियम, जिसे उसके Ayask बॉक्साइट से प्राप्त किया जाता है, का उपयोग ऑटोमोबाइल और हवाई जहाज़, बोतलबंदी उद्योग, भवन निर्माण और रसोई के बर्तन तक में होता है। पृष्ठ संख्या 27। खनिजों का संरक्षण। खनिजों के निर्माण और संचयन में हज़ारों वर्ष लगते हैं। मानवीय उपभोग की दर की तुलना में निर्माण की दर बहुत धीमी है। Khanan की प्रक्रिया में बर्बादी को घटाना आवश्यक है। धातुओं का पुनर्चक्रण एक अन्य तरीका है, जिससे Khanij संसाधनों को संरक्षित किया जा सकता है। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें लिखा गया है, सोचें और करें। इसमें दिखाया गया है कि खनिजों का हम पुनः प्रयोग कर सकते हैं या फिर कम प्रयोग भी कर सकते हैं, अथवा हम उनका पुनर्चक्रण करके पुनः इस्तेमाल कर सकते हैं। शक्ति Sansadhan. सनी की माँ अपने दिन की शुरुआत गाइजर का बटन दबाने से करती है। वह सनी को जगाने से पहले उसके विद्यालय की वर्दी पर इस्त्री करती है। इसके बाद वह उनके लिए ब्लेंडर में एक गिलास संतरे का जूस तैयार करने के लिए रसोई घर में तेज़ी से पहुँचती है। सनी, क्या आपने स्नान कर लिया? आओ और अपना नाश्ता करो।
सनी के लिए Gas स्टोव पर नाश्ता बनाते हुए माँ पुकारती है। विद्यालय जाते समय सनी बत्तियों और पंखों के बटन बंद करना भूल जाता है। माँ उन बटनों को बंद करते समय सोचती है कि शहरों में जीवन आरामदायक प्रतीत होता है, लेकिन विद्युत उपकरणों अर्थात गैजेट जो सभी बिजली की खपत करते हैं पर अधिक से अधिक निर्भरता मांग और पूर्ति के बीच विशाल अंतर पैदा करती है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के नए प्रचालन से जीवन शैलियों में बहुत तेज़ी से परिवर्तन आ रहे हैं। शक्ति अथवा ऊर्जा हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमें उद्योग, कृषि, परिवहन, संचार और प्रतिरक्षा के लिए भी शक्ति की आवश्यकता होती है। ऊर्जा संसाधनों को विस्तृत रूप से परंपरागत और गैर परंपरागत संसाधनों में वर्गीकृत किया जा सकता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव सात दिया गया है, जिसमें विद्युत संभरण हेतु राष्ट्रीय शक्ति Grid का चित्र दिखाया गया है। परंपरागत स्रोत। ऊर्जा के परंपरागत स्रोत वे हैं जो लंबे समय से सामान्य उपयोग में लाए जा रहे हैं। ईंधन और जीवाश्मी ईंधन परंपरागत ऊर्जा के दो मुख्य स्रोत हैं। ईंधन, इसका उपयोग पकाने और ऊष्मा प्राप्त करने के लिए व्यापक रूप से होता है। हमारे देश में ग्रामीणों द्वारा उपयोग की गई 50 प्रतिशत से अधिक ऊर्जा ईंधन से प्राप्त होती है। पृष्ठ संख्या 28। इस पृष्ठ पर चित्र 3.8 दिया गया है, जिसमें ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों को दिखाया गया है। ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों में Khanij तेल लिया जा सकता है और इसके लाभ हैं आसानी से परिवहनीय, अर्थात टैंकर में ले जाया जा सकता है। पेट्रो रसायन उद्योग का आधार। साथ ही Khanij तेल की हानियाँ हैं। तेल अधिप्लावन एवं Gas रिसाव के कारण ऑक्सीजन का अवक्षय, निर्मुक्त प्रदूषक के कारण अम्ल वर्षा, नए ईंधन का अन्वेषण आसान नहीं। इसी प्रकार ऊर्जा का एक और स्रोत है प्राकृतिक Gas. इसके लाभ हैं आसानी से परिवहनीय, पाइपलाइन के द्वारा, तेल और कोयले से अधिक स्वच्छ, तेल से सस्ता। इसी प्रकार ईंधन ऊर्जा का एक और परंपरागत स्रोत है। इसके लाभ हैं कि ये सुप्राप्य है, बहुसंख्यक लोगों को ऊर्जा प्रदान करता है और इसकी हानियाँ हैं संग्रहण में अधिक समय उपयोग, प्रदूषण फैलाने वाला, हरित गृह प्रभाव में वृद्धि करता है तथा इसकी वजह से निर्वनीकरण हो सकता है। ऊर्जा का एक और परंपरागत स्रोत है कोयला। इसके लाभ हैं विस्तृत रूप से उपलब्ध, विद्युत रूपांतरण के लिए उपयुक्त तथा इसकी हानियाँ हैं। प्रदूषण का स्रोत, परिवहन के लिए भारी। ऊर्जा का एक और परंपरागत स्रोत जल विद्युत है। इसके लाभ हैं कि यह प्रदूषण मुक्त है, सिंचाई और मत्स्यन को बढ़ावा देता है, सस्ता है। हानियाँ हैं, स्थानीय समुदाय का विस्थापन करता है, इससे स्थानीय समुदाय का विस्थापन हो सकता है, निम्न क्षेत्रों का जल प्लावन हो सकता है तथा स्थापित करने में खर्चीला होता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव नौ दिया गया है, जिसमें उत्तर पूर्व भारत में ईंधन ले जाती हुई महिला का चित्र दिखाया गया है। पौधों और जानवरों के अवशेष जो लाखों वर्षों तक धरती के अंदर दबे रहे थे, ताप और दाब के प्रभाव से जीवाश्मी ईंधनों में परिवर्तित हो गए। जीवाश्मी ईंधन जैसे कोयला, Petrolium और प्राकृतिक Gas परंपरागत ऊर्जा के मुख्य स्रोत हैं। इन खनिजों के भंडार सीमित हैं। विश्व की बढ़ती जनसंख्या जिस दर से इनका उपयोग कर रही है, वह इनके निर्माण की दर से कहीं अधिक है, इसलिए ये शीघ्र ही समाप्त होने वाले हैं। कोयला यह बहुतायत में पाया जाने वाला जीवाश्मी ईंधन है। इसका उपयोग घरेलू ईंधन उद्योगों जैसे लोहा और इस्पात, वाष्प इंजनों और विद्युत उत्पन्न करने में किया जाता है। कोयले से प्राप्त विद्युत को तापीय ऊर्जा कहा जाता है। कोयला जिसका हम आज उपयोग कर रहे हैं, वह लाखों वर्ष पूर्व विशाल फर्न और दलदल के Prithvi की परतों में दबने से बना। कोयला इसलिए अंतर्हित धूप के रूप में जाना जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव दस दिया गया है, जिसमें तापीय ऊर्जा संयंत्र का दृश्य दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या उनतीस। विश्व में अग्रणी कोयला उत्पादक देशों में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, रूस, दक्षिण अफ्रीका और फ्रांस हैं। भारत के कोयला उत्पादक क्षेत्र रानीगंज पश्चिमी बंगाल में तथा झरिया, धनबाद और बोकारो झारखंड में हैं। Petrolium, पेट्रोल जिससे आपकी कार चलती है और तेल जो आपकी साइकिल को चरमराने से रोकता है, दोनों की शुरुआत गाढ़े काले द्रव से होती है जिसे Petrolium कहते हैं। यह शैलों की परतों के मध्य पाया जाता है और इसका वेधन अपतटीय व तटीय क्षेत्रों में स्थित तेल क्षेत्रों से किया जाता है। तदुपरांत इसे परिष्करणशाला भेजा जाता है, जहाँ अपरिष्कृत Petrolium के प्रक्रमण से विभिन्न तरह के उत्पाद जैसे डीजल, पेट्रोल, मिट्टी का तेल, मोम, प्लास्टिक और स्नेहक तैयार किए जाते हैं।
Petrolium और इससे बने उत्पादों को काला सोना कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत अधिक मूल्यवान हैं। Petrolium के मुख्य उत्पादक देश ईरान, इराक, सऊदी अरब और कतर हैं। अन्य मुख्य उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, वेनेजुएला और अल्जीरिया हैं। भारत में मुख्य उत्पादक क्षेत्र असम में डिगबोई, मुंबई में बॉम्बे हाई तथा कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा हैं। शब्द उत्पत्ति। Petrolium शब्द लैटिन के शब्दों पेट्रा अर्थ शैल, ओलियम अर्थ तेल से लिया गया है, इसलिए Petrolium का अर्थ शैल तेल है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव ग्यारह दिया गया है, जिसमें अपरिष्कृत Petrolium का चित्र दिखाया गया है। प्राकृतिक Gas. प्राकृतिक Gas Petrolium निक्षेपों के साथ पाई जाती है और तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। इसका प्रयोग घरेलू और वाणिज्यिक ईंधनों के रूप में किया जा सकता है। रूस, नॉर्वे, यूके और नीदरलैंड प्राकृतिक Gas के प्रमुख उत्पादक हैं। भारत में जैसलमेर, कृष्णा गोदावरी डेल्टा, त्रिपुरा और मुंबई के कुछ अपतटीय क्षेत्रों में प्राकृतिक Gas Sansadhan हैं। विश्व के बहुत कम देशों के पास प्राकृतिक Gas के अपने पर्याप्त भंडार हैं। हमारे द्वारा जीवाश्मी ईंधनों के उपयोग की तीव्र वृद्धि ने चिंताजनक दर से इन्हें समाप्ति तक पहुँचा दिया है। इन ईंधनों के जलने से निकलने वाले विषैले प्रदूषक भी चिंता का विषय हैं। जीवाश्मी ईंधन का अनियंत्रित जलना अनियंत्रित टोंटी के टपकने के समान है, जो अंततः सूख जाती है। इसने हमारा ध्यान ऊर्जा के विभिन्न गैर परंपरागत स्रोतों के दोहन की ओर बढ़ाया, जो कि जीवाश्मी ईंधनों के स्वच्छतर विकल्प हैं। क्या आप जानते हैं, संपीड़ित प्राकृतिक Gas यानी CNG एक प्रचलित पर्यावरण हितैषी ऑटोमोबाइल ईंधन है, क्योंकि यह Petrolium और डीजल की तुलना में कम प्रदूषण करती है। पृष्ठ संख्या 30। जल विद्युत। बांधों में वर्षा जल अथवा नदी जल ऊंचाई से गिराने के लिए संग्रहित किया जाता है। बाँध के अंदर से पाइप के द्वारा बहता जल बाँध के नीचे स्थित Turbine के ऊपर गिरता है। घूमते हुए ब्लेड Generator को विद्युत के लिए घुमाते हैं। यह जल विद्युत कहलाती है।
विद्युत उत्पन्न करने के बाद जो जल बहता है, उसका उपयोग कृषि में किया जाता है। विश्व की ऊर्जा का एक चौथाई हिस्सा जल विद्युत से उत्पन्न होता है। विश्व में जल विद्युत के अग्रणी उत्पादक देश पराग्वे, नॉर्वे, ब्राजील और चीन हैं। भारत में कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत केंद्र भाखड़ा नंगल, गांधी सागर, नागार्जुन सागर और दामोदर नदी घाटी परियोजनाएँ हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव बारह दिया गया है, जिसमें सलल जल विद्युत परियोजना, जो कि जम्मू कश्मीर में है, उसका चित्र दिखाया गया है। क्या आप जानते हैं विश्व का पहला जल विद्युत उत्पन्न करने वाला देश नॉर्वे था? इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव तेरह दिखाया गया है, जिसमें जल विद्युत उत्पादन की पूरी प्रक्रिया को किस प्रकार किया जाता है, उसे एक चित्र के माध्यम से समझाया गया है। ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत। जीवाश्मी ईंधनों के बढ़ते उपयोग से ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत का अभाव उत्पन्न हो रहा है। ऐसा अनुमान किया जाता है कि यदि वर्तमान दर से इनका उपभोग लगातार होता रहा तो इन ईंधनों के भंडार समाप्त हो जाएँगे। इसके अतिरिक्त इनका उपयोग पर्यावरणीय प्रदूषण भी पैदा करता है। इसलिए गैर परंपरागत स्रोत जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा जो कि नवीकरणीय है के उपयोग की आवश्यकता है। क्या आप जानते हैं विश्व का प्रथम सौर और पवन चालित बस अड्डा स्कॉटलैंड में है। सौर ऊर्जा, सूर्य की ऊष्मा और प्रकाश ऊर्जा हमारे द्वारा प्रतिदिन अनुभव की जा सकती है। सूर्य से प्राप्त सौर ऊर्जा सौर सेलों में विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्रयोग की जा सकती है। इनमें से कई सेलों को सौर पैनलों से तापन व प्रकाश के लिए शक्ति उत्पन्न करने के लिए जोड़ा जाता है। धूप की प्रचुरता वाले उष्णकटिबंधीय देशों के लिए सौर ऊर्जा के उपयोग की प्रौद्योगिकी बहुत लाभदायक है। पृष्ठ संख्या 31। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव चौदह दिया गया है, जिसमें ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों को दिखाया गया है। ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत में पवन ऊर्जा आती है। इसके लाभ हैं प्रदूषण मुक्त, एक बार स्थापित हो जाने पर विद्युत उत्पादन की कम लागत, सुरक्षित और साफ। इसकी हानियाँ हैं ध्वनि प्रदूषण, पवन चक्कियों को स्थापित करना महँगा, रेडियो व दूरदर्शन के प्रसारण संकेतों में व्यवधान, पक्षियों के लिए हानिकारक। एक और गैर परंपरागत स्रोत है सौर ऊर्जा। लाभ है असमाप्य, प्रदूषण मुक्त। हानियाँ हैं खर्चीला, स्रोत के विसरित होने से ऊर्जा बर्बादी। ज्वारीय ऊर्जा भी ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है।
लाभ है प्रदूषण मुक्त, असमाप्य और हानियाँ हैं। वन्य जीव आवास का नष्ट होना, दोहन में कठिन। परमाणु ऊर्जा भी ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। इसके लाभ हैं बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पादन, हानियाँ हैं रेडियो एक्टिव व्यर्थ को उत्पन्न करना, खर्चीला। बायोगैस भी ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। लाभ है कम लागत, उपयोग में आसान, जैव व्यर्थ का उपयोग और बायोगैस का उत्पादन। हानियाँ हैं हरित गृह प्रभाव का कारण। भूतापीय ऊर्जा भी ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। लाभ हैं स्वच्छ, पर्यावरण हितैषी व हर समय उपलब्ध। हानि है शहर से बहुत दूर अवस्थित होने के कारण विद्युत वहन खर्चीला। सौर ऊर्जा उपयोग का सौर तापक, सौर कुकर, सोलर ड्रायर के साथ साथ समुदाय को रोशनी देने और यातायात संकेतों में भी होता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव पंद्रह दिया गया है, जिसमें सौर ऊर्जा प्राप्त करने के लिए सौर पैनल दर्शाए गए हैं। पवन ऊर्जा। पवन ऊर्जा एक असमाप्य स्रोत है। पवन चक्कियों का उपयोग अनाजों को पीसने और जल निकालने के लिए चिरकाल से चला आ रहा है। वर्तमान पवन चक्कियों में तीव्र गति से चलती हवाएँ पवन चक्की को घुमाती हैं, जो विद्युत उत्पादन करने के लिए Generator से जुड़ी होती हैं। पवन चक्कियों के समूह से युक्त पवन फार्म तटीय क्षेत्रों और पर्वत घाटियों में जहाँ प्रबल और लगातार हवाएँ चलती हैं, वहाँ स्थित हैं। पृष्ठ संख्या 32 पवन farm Netherland, Germany, Denmark, UK, USA तथा स्पेन में पाए जाते हैं, जो पवन ऊर्जा उत्पादन में उल्लेखनीय हैं। परमाणु ऊर्जा। परमाणु ऊर्जा प्राकृतिक तौर से प्राप्त रेडियो सक्रिय पदार्थ जैसे यूरेनियम और थोरियम के परमाणुओं के केंद्रक में संग्रहित ऊर्जा से प्राप्त की जाती है। ये पदार्थ नाभिकीय रिएक्टरों में नाभिकीय विखंडन से गुजरते हैं और उत्सर्जन ऊर्जा की प्राप्ति होती है। परमाणु ऊर्जा के सबसे बड़े उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोप हैं। भारत में राजस्थान और झारखंड के पास यूरेनियम के विशाल निक्षेप हैं। थोरियम विशाल मात्रा में केरल के मोनोजाडट बालू में पाए जाते हैं।
भारत में स्थित परमाणु ऊर्जा के केंद्र तमिलनाडु में कलपक्कम, महाराष्ट्र में तारापुर, राजस्थान में कोटा के निकट राणा प्रताप सागर, उत्तर प्रदेश में नरोरा और कर्नाटक में कैगा हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव सोलह दिया गया है, जिसमें आणविक ऊर्जा संयंत्र कलपक्कम का चित्र दिखाया गया है। क्रियाकलाप, सौर कुकर, कार की एक पुरानी ट्यूब लें और इसमें हवा भरकर लकड़ी के एक चबूतरे पर रखें। एल्यूमीनियम के नलीदार बर्तन को बाहर से काला कर दें और इसमें एक कप चावल के साथ दो कप जल मिलाएँ। इसको एक ढक्कन से बंद करें और उसे ट्यूब के भीतरी हिस्से में रखें। अब शीशे के एक फ्रेम को ट्यूब के ऊपर रखें और इसे धूप में खड़ा कर दें। शीशे के फ्रेम को खड़ा करने के बाद हवा ना तो अंदर आ सकती है और ना ही बाहर जा सकती है, जबकि सूर्य की किरणें ट्यूब से घिरी इस बंद खाली जगह में रोक ली जाती हैं और यह बाहर नहीं निकल पाती हैं। तापमान धीरे धीरे बढ़ता है और इसमें रखा चावल कुछ समय में पक जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव सत्रह दिया गया है, जिसमें परमाणु ऊर्जा का किस प्रकार निर्माण होता है, उसको एक चित्र के माध्यम से दिखाया गया है। भूतापीय ऊर्जा। ताप ऊर्जा जो Prithvi से प्राप्त की जाती है, Prithvi के अंदर गहराई बढ़ने के साथ तापमान में लगातार वृद्धि होती जाती है। कभी-कभी यह तापमान ऊर्जा भू सतह पर गर्म जल के झरनों के रूप में प्रकट हो सकती है। यह ताप ऊर्जा शक्ति उत्पादन करने में प्रयुक्त की जा सकती है। वर्षा से गर्म जल के स्रोतों के रूप में भूतापीय ऊर्जा खाना बनाने और नहाने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। पृष्ठ संख्या 33। यूएसए विश्व का सबसे बड़ा भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र है। इसके बाद न्यूजीलैंड, आइसलैंड, फिलीपींस और मध्य अमेरिका हैं। भारत में भूतापीय ऊर्जा के संयंत्र हिमाचल प्रदेश में मणिकरण और लद्दाख में पूगा घाटी में स्थित हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव अठारह दिया गया है, जिसमें क मणिकरण में भूतापीय ऊर्जा का चित्र दिखाया गया है। ख भूतापीय ऊर्जा की सहायता से भोजन पकाने का चित्र भी दिखाया गया है। इसी प्रकार इसी पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव उन्नीस भी दिया गया है, जिसमें भूतापीय ऊर्जा से किस प्रकार विद्युत निर्माण किया जाता है, उसको चित्र की सहायता से दिखाया गया है। ज्वारीय ऊर्जा।
ज्वार से उत्पन्न ऊर्जा को ज्वारीय ऊर्जा कहते हैं। इस ऊर्जा का विदोहन समुद्र के संकरे मुहाने में बाँध के निर्माण से किया जाता है। उच्च ज्वार के समय ज्वारों की ऊर्जा का उपयोग बाँध में स्थापित Turbine को घुमाने के लिए किया जाता है। इस पृष्ठ पर ज्वार भाटे के उपयोग से किस प्रकार विद्युत उत्पन्न की जाती है, उसको एक चित्र के माध्यम से दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या चौंतीस। रूस, फ्रांस और भारत में कच्छ की खाड़ी में विशाल ज्वारीय मिल के क्षेत्र हैं। बायोगैस। जैविक अपशिष्ट जैसे मृत पौधे और जंतुओं के अवशेष, पशुओं का गोबर, रसोई के अपशिष्ट को गैसीय ईंधन में बदला जा सकता है। इसे बायोगैस कहते हैं। जैविक अपशिष्ट बैक्टीरिया द्वारा बायोगैस संयंत्र में अपघटित होते हैं, जो कि अनिवार्य रूप से मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण है। बायोगैस खाना पकाने तथा विद्युत उत्पादन का सर्वोत्तम ईंधन है और इससे प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में जैव खाद का उत्पादन होता है। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव इक्कीस दिया गया है, जिसमें बायोगैस निर्माण किस प्रकार किया जाता है, उसको एक रेखा चित्र के माध्यम से समझाया गया है। ऊर्जा सर्वव्यापी है, लेकिन इस ऊर्जा का विदोहन बहुत ही कठिन और खर्चीला है। हम में से प्रत्येक व्यक्ति ऊर्जा को नष्ट न करके एक भिन्नता ला सकता है। ऊर्जा की बचत ही ऊर्जा का उत्पादन है। अभी कार्य करें एवं ऊर्जा के भविष्य को सुनहरा बनाएँ। अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, प्रतिदिन आपके उपयोग में आने वाले तीन सामान्य खनिजों के नाम बताइए। दूसरा, Ayask क्या है? धात्विक खनिजों के Ayask सामान्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तीसरा, प्राकृतिक Gas संसाधनों में संपन्न दो प्रदेशों के नाम बताइए। चौथा, आगे दिए गए बिंदुओं के लिए आप ऊर्जा के किन स्रोतों का सुझाव देंगे? क, ग्रामीण क्षेत्रों, ख, तटीय क्षेत्रों, ग, शुष्क प्रदेशों। पांचवा, पाँच तरीके दीजिए जिनसे कि आप घर पर ऊर्जा बचा सकते हैं। प्रश्न दो, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। पहला, आगे दिए गए बिंदुओं में से कौन सी एक खनिजों की विशेषता नहीं है?
क, वे प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं। ख, उनका एक निश्चित रासायनिक संगठन होता है। ग, वे असमाप्य होते हैं। घ, उनका वितरण असमान होता है। पृष्ठ संख्या 35। दूसरा, आगे दिए गए बिंदुओं में से कौन विश्व में तांबे का अग्रणी उत्पादक है? क, बोलीविया, ख, चिली, ग, घाना, घ, जिम्बाब्वे। तीसरा, आगे दी गई प्रक्रियाओं में से कौन सी आपके रसोई घर में द्रवित Petrolium Gas अर्थात एलपीजी को संरक्षित नहीं करेगी? क, पकाने से पहले दाल को कुछ समय के लिए भिगोना। ख, प्रेशर कुकर में खाना पकाना। ग, पकाने के लिए Gas जलाने से पूर्व सब्जी को काट लेना। घ, खुली कढ़ाई में कम ज्वाला पर भोजन पकाना। प्रश्न तीन, कारण बताइए। पहला, बड़े बांधों के निर्माण के पूर्व पर्यावरणीय पहलुओं को ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। दूसरा, अधिकांश उद्योग कोयला खानों के पास केंद्रित होते हैं। तीसरा, Petrolium को काला सोना कहा जाता है। चौथा, आखनन पर्यावरणीय चिंता का विषय हो सकता है। प्रश्न चार, आगे दिए गए बिंदुओं में अंतर स्पष्ट कीजिए। पहला, परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत। दूसरा, बायोगैस और प्राकृतिक Gas. तीसरा, लौह और अलौह Khanij. चौथा, धात्विक और अधात्विक Khanij. प्रश्न पाँच, क्रियाकलाप। पहला, हमारे जीवन में उपयोग किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के ईंधनों को प्रदर्शित करने के लिए पुरानी पत्रिकाओं से चित्रों का प्रयोग करें और उन्हें अपने सूचना पट्ट पर प्रदर्शित करें। दूसरा, ऊर्जा संरक्षण की युक्तियाँ जिन्हें आप अपने विद्यालय में अपनाएँगे, पर प्रकाश डालते हुए एक चार्ट बनाइए। तीसरा, सलमा की कक्षा ने विद्युत उपभोग सर्वेक्षण के द्वारा अपने विद्यालय का ऊर्जा लेखा परीक्षण करने के लिए एक कार्य अभियान चलाया। उन्होंने विद्यालय के छात्रों के लिए सर्वेक्षण पत्रक तैयार किए। पृष्ठ संख्या 36। विद्युत लेखा। यहाँ पर बहुत सारे स्तंभ और पंक्तियाँ दी गई हैं। पहले स्तंभ में सबसे ऊपर क्रम संख्या दी गई है। उसके पश्चात दूसरे स्तंभ में उपकरण यदि है लिखा गया है। उसके पश्चात तीसरे स्तंभ में मात्रा प्रयुक्त हो रही संख्या लिखा गया है।
इसी प्रकार अगले स्तंभ में उपयोग समय कार्य घंटों की अनुमानित संख्या लिखा गया है। उसके बाद अगले स्तंभ में मात्रा वास्तविक आवश्यक संख्या लिखा गया है तथा अंतिम स्तंभ में क्या उपयोग न किए जाने पर भी ये चालू रहते हैं, हाँ या नहीं लिखा गया है। इसी प्रकार पहले स्तंभ की पहली पंक्ति में एक लिखा गया है। दूसरे स्तंभ में उपकरण यदि है के नीचे प्रदीप्ति नलिका 40 वॉट लिखा गया है तथा इसी प्रकार आगे के खानों को स्वयं भरना है। इसी प्रकार क्रम संख्या दो में उपकरण यदि है के नीचे लिखा गया है तापदीप्त बल्ब 40 वॉट या 60 वॉट. आगे के खानों को स्वयं भरना है। क्रम संख्या तीन में उपकरण यदि है के नीचे लिखा गया है सहप्रभाव प्रदीप्ति लैंप अर्थात सीएफएल। आगे के खानों को स्वयं भरना है। क्रम संख्या चार में उपकरण के नीचे पंखे लिखा गया है। पंक्ति में आगे के खानों को स्वयं भरना है। क्रम संख्या पाँच के आगे निर्वात पंखे लिखा गया है। इसी प्रकार क्रम संख्या छह के आगे विद्युत घंटी या गुंजक लिखा गया है। क्रम संख्या सात में दूरदर्शन, क्रम संख्या आठ में कंप्यूटर, क्रम संख्या नौ में वातानुकूलक, क्रम संख्या दस में रेफ्रिजरेटर, क्रम संख्या ग्यारह में बंद चूल्हा या गर्म रखने का डिब्बा, क्रम संख्या बारह में ध्वनि प्रवर्धक यंत्रावली, क्रम संख्या तेरह में जल पंप या जलीय शीतल यंत्र, क्रम संख्या चौदह में अधि ऊर्ध्व प्रक्षेपित्र, क्रम संख्या पंद्रह में फोटोस्टेट मशीन, क्रम संख्या सोलह में अन्य उपकरण दिया गया है तथा उसके आगे की पंक्ति में खानों को स्वयं भरना है। सर्वेक्षण के दौरान एकत्र किए गए आंकड़ों का प्रयोग करते हुए विद्यार्थियों ने एक माह में उपयोग की गई इकाइयों एवं अनुमानित व्यय की गणना की और पिछले माह के विद्युत बिल से इसकी तुलना की। उन्होंने पंखों, बत्तियों और बंद न किए गए अन्य उपकरणों द्वारा उपभोग की गई विद्युत के अनुमानित मूल्य की भी गणना की। इस प्रकार उन्होंने उस मात्रा पर प्रकाश डाला जो बचाई जा सकती थी और ऊर्जा संरक्षण के लिए सामान्य आदतों के सुझाव दिए, जैसे आवश्यकता न होने पर उपकरणों को बंद कर देना, आवश्यकता अनुसार न्यूनतम उपयोग। पृष्ठ संख्या सैंतीस। खिड़कियों को खुली रखकर प्राकृतिक हवा और प्रकाश का अधिकतम उपयोग करना, बत्तियों को धूल रहित रखना।
दिए गए निर्देशों के अनुसार उपकरणों की उचित देखभाल और उपयोग करना। क्या आप इस सूची में कुछ और युक्तियाँ जोड़ सकते हैं? आप घर पर इसी प्रकार का सर्वेक्षण कर सकते हैं और तब इसका विस्तार अपने पड़ोस तक कर सकते हैं और अपने पड़ोसियों को भी ऊर्जा के प्रति जागरूक कर सकते हैं। इसी के साथ छह पाठों की इस पुस्तक का तीसरा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग अमित कुमार। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.